सुखरबाद दोस्तों और आज आज आपके नराते शुरू हैं अंज्वाइदी नराते बाकी अन्वार्मेट आज बहुत बेतरीन है नॉर्मल से ज़्यादा दिलकश वो तो होना ही था देवी शक्ती के प्रकोख है और आप यह समझें कि था हैं याण चाहिए हैं सब्सक्राइब यहां पर रातरी हैं भी पता नहीं चलती और सोरे भी जब कि सबuden से वेक हो रहा आपको बसंतने अगे रड़ wypश एक हर चीज़ को ट्रॉयकर यह भी झारा आज रोड़िक़ स्क्ति तो ऐसी कौन सी जवी शक्ति है जो हर चीज को चलाय हुए है ये तो हर कोई जानता है बट हर एक के अंदर क्या क्या शक्तियां हैं जो हारनेस की जाएं तो दुनिया को पलट सकती है और ये बहुत अवश्चक है तो कि ये जब तक देखा नहीं जाएगा तब तक सरहा नहीं जाएगा और आगे इसके उपर वर्क नहीं किया जाएगा तो ये बहुत अनिवार रहा और आप ये करने कि ये सब करती जाएं और बाकी आगे पूर्ण तहार जन जाएगा तो आप ये देखें तो बहुत ज़्यादा कारगर काम हो पाएगा लेकिन जहां तक की मूशों का सवाल है मुस्टैश दी सोल अफ़ मैं दैस्वत जैसे और हर जगा सुबह सुबह ही आनन फानन लोग अपने कार्यों पर आ रहे हैं जा रहे हैं आ चुके हैं जा चुके हैं और ये ही सिर्फ शुरवात में ही है आगे और भी आयाम हैं और भी आगाज हैं तो आप इन सब को समझें देखें सरा हैं और इनका आगे तक फालो करें तो में अजेंडा जो आज का है वो मुस्टैश भी है और बागी अंदर की हमारी शक्तिया जो हम हालनस कर रहे हैं वो भी लेकिन कई ना कई ये सारी इंटर्र एलेटेडड हैं क्योंकि ये मुस्टैश हो या कुछ भी हो यह मुझा हो जो हम रखने की चाह रखते हैं और ये चाह तब ही होती है जब हम actual में इस level पर सोच सकते हैं तो आप यह सिरु सोचे ही नहीं समझें भी समझें ही नहीं सराहे भी और इसका प्रगोप जो है वो बहुत आगे तक जाता है तो आप पर सब समझना पड़ेगा आगे तर ले जाना पड़ेगा समझ के समझाना पड़ेगा और तब जाके ये तहीं एक जिन्दगी का भाव बना पाएगा तो you should be pretty much into it to understand that it is not only in its complacency and complete sense but overall thing so ये आज की भाव को यही समाप्त करते हुए आप उसको शेर, लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करें और कल हम इसी वक्त कर मिलेंगे सायोनारा, शब्बा खेर, खुदा आपस्ट